उन्नाओं में सनीवार देर साम को दो पच्चों में पुरानी रंजिस को लेकर विवाद हो गया विवाद इतना बढ़ गया कि फाइरिंग और चाकू बाजी हो गई जिसमें एक युवक की मौत हो गई जबकि एक युवक खायल हो गया उसे इलाज के लिए अस्पताल में भरती कराए गया मामला उन्नाओं के तालिद सराय का है यहां के रहने वाले एकलाग खान के पडोस में रहने वाले सेरू से रंजिस चल रही थी एकलाग के भाई आफताव आलम के अनुसार सनी वार रात एकलाग घर के बाहर खाड़ा था पडोस में रहने वाले सेरू अपने चार साथियों के साथ महां पहुचा और गाली गुलौस सुरू कर दी पिरोत करने पर उसने तमंचे से गोली मार दी कमर में गोली लगते ही वाचीक पड़ा और सेरू से भिड़ गया इसी बीच उसके साथियों ने एकलाग की गरदन और पेट पर दो चाकू से वार किये जिससे वाँ वहीं गिर गया जहां परिजन उसे जिला स्पताल ले गये जहां से उसे हैलेट रपर कर दिया गया हैलेट ले जाते समय उसकी मौत हो गई तो वहीं एकलाग के भाई का कहना है कि घटना के बाद मुख्य आरोपी ने महले में दहसत फैलाने के लिए कई राउंड फाइरिंग भी की इसके बाद वा सब फरार हो गए तो वहीं महले वालों का कहना है कि एक हफते पहले आरोपी सेरू के घर में विजली विभाग ने चापे मारी की थी आरोपी को संका थी कि एकलाग ने ही चापे मारी करवाई है जिसको लेकर दोनों में विवाद हुआ था तो वहीं लोगों में यावी चर्चाए कि एकलाग की पत्नी से सेरू का प्रेम प्रसंग चल रहा था हत्या की वज़े यावी मानी जा रही है फिलाल पुलिस ने हर पहलू पर जान सुरू कर दी है ब्यूरो रिपोर्ट आई पियन